नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi और मैं आपका स्वागत करता हूं अपनी इस वीडियो में। इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों, रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने Election Commission of India के ऑर्डर को रिवोक कर दिया है। देखिए, Election Commission of India ने बोला कि Kamal Nath जी starcampaigner नहीं रह सकते पॉलिटिकल पार्टी के। Kamal Nath जी किसके starcampaigner हैं? इंडियन नेशनल कांग्रेस के। ऐसा क्या हो गया कि Election Commission of India ने Kamal Nath जी से उनके starcampaigner का दर्जा छीन लिया और सुप्रीम कोर्ट ने Election Commission of India के ऑर्डर को रोक दिया। देखिए, इलेक्शन कमीशन जब कुछ करता है ना, नॉर्मल कर केसेस में सुप्रीम कोर्ट उसको रोकता नहीं है, बट अगर यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने Election Commission of India के ऑर्डर को रिवोक कर दिया है, मतलब इस केस को समझने वाली बात है। यहाँ पे मॉडल कंडक्ट ऑफ प्ले भी, modelcodeofconduct भी प्ले में आ रहा है। तो पहली बात तो देखेंगे कि बाई इलेक्शंस क्यों हो रहे हैं मध्य प्रदेश में, Kamal Nath जी कौन है, ये न्यूज में क्यों है, हुआ क्या एग्जैक्टली, इलेक्शन कमीशन का क्या स्टैंड है, starcampaigner होता क्या है, कितना एक्सपेंडिचर इनकर कर सकता है स्टैंड ये starcampaigner, modelcodeofconduct यहाँ पे कैसे अप्लाई हो रहा है, section 77 in the representation of people act 1951 क्या बोलता है, और फाइनली सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे क्या बोल रहा है। इस वीडियो में मैं यहाँ तक की डिटेल्स को कवर करूंगा। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने अभी Election Commission of India से बोला है अपना रिप्लाई, रिप्लाई फाइल करने को, तो ये न्यूज आगे अपडेट होती रहेगी। तो मेरा नाम है Harshit Dwivedi दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो पे लाइक का बटन जरूर दबा दीजिए। आपको अगर मेरे चैनल से मदद मिल रही है तो अगर अब तक सब्सक्राइब ना किया हो तो बिल्कुल सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने कर लिया तो जो भी आपके दोस्त हैं, भाई बहन जो पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं, कुछ सीखना चाहते हैं, उनको आप बोल के चैनल सब्सक्राइब करवा सकते हैं। चैनल पे ज्वाइन बटन दबा के आप मेंबर बन के हेल्प भी कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपकी जेन्युइन डाउट्स का जवाब दूंगा। टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको इस लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी। अब देखिए दोस्तों, मध्य प्रदेश में हो रहे हैं बाई इलेक्शन। बाई इलेक्शन क्यों? क्योंकि जो 22 सिटिंग एमएलए थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के, वो कांग्रेस वाले एमएलए चले गए बीजेपी की तरफ मार्च 2020 में। देखिए, Kamal Nath जी की गवर्नमेंट आई थी 2018 में, मुश्किल से Kamal Nath जी 15 महीने चीफ मिनिस्टर रह पाए थे, उसके बाद उनकी सरकार गिर गई क्योंकि कोalition की सरकार थी और उनकी तरफ के 22 सिटिंग एमएलए चले गए बीजेपी की तरफ। तो 2018 के जो असेंबली इलेक्शन हुए, कांग्रेस को मिले 114 सीटें, बीजेपी को मिली 109 सीटें। 230 मेंबर का मध्य प्रदेश की असेंबली है, तो कम से कम अगर 116 मेंबर जिस पार्टी के पास हैं वो अपना सरकार बना लेगी। कांग्रेस के पास 114 सीटें थी, 2 सीटें और चाहिए थी, तो इन्होंने क्या किया, कोalition मदद ले ली किसके साथ, बहुजन समाज पार्टी के एमएलए के साथ और एक समाजवादी पार्टी के एमएलए के साथ। लेकिन आप बाद में देखोगे कि 22 एमएलए इंडियन नेशनल कांग्रेस की बीजेपी की तरफ चले गए और ज्योतिरादित्य सिंधिया भी चले गए और सिंधिया के साथ 3 और चले गए, तो टोटल 26 एमएलए आपके इंडियन नेशनल कांग्रेस के बीजेपी की तरफ चले गए। अभी जब 26 एमएलए बीजेपी की तरफ चले गए तो इंडियन नेशनल कांग्रेस जिसके पास पहले 114 एमएलए थे, अब केवल कितने एमएलए बने, 88 एमएलए बने। अब ऑब्वियस सी बात है, जो एमएलए दूसरे साइड पे चले गए हैं उनको डिफेक्ट किया जाएगा, डिफेक्ट किया जाएगा तो ऑटोमेटिकली बीजेपी यहां मेजॉरिटी में आ जाएगी। तो अभी के लिए बीजेपी के पास 107 सीटें हैं और कांग्रेस के पास आ गई हैं 88 सीटें।
अब ये जो 22 और 6 यानी 22 एमएलए पहले गए, तीन बाद में गए और तीन एमएलए की मृत्यु हो गई, तो टोटल 28 सीटों पे बाई इलेक्शन होना है। ठीक है, अब बात यह है कि अगर बीजेपी को सरकार बनानी है तो इन 28 सीटों में से बीजेपी को केवल 9 सीटें चाहिए, जो कि ऑलरेडी बीजेपी के पास 107 एमएलएज हैं, तो बीजेपी ऑलरेडी हैज 107 एमएलएज। इनको 9 और मिल जाएंगे तो 116 हो जाएंगे, इनकी मेजॉरिटी बन जाएगी और शिवराज सिंह चौहान जो कि अभी चीफ मिनिस्टर है मध्य प्रदेश के, वो आगे भी चीफ मिनिस्टर रहेंगे। लेकिन अगर कांग्रेस को सरकार बनानी है तो कांग्रेस को 88 की 88 सीटें जीतनी पड़ेंगी, क्योंकि इनके पास 88 है। अभी ये 28 जीतेंगे तो इनके पास कितनी हो जाएंगी, 116 सीटें, और 116 सीटें चाहिए प्रॉपर मेजॉरिटी के लिए। लेकिन अगर कोalition की सरकार बना के इनको अपनी सरकार बनानी है तो कम से कम 21 सीटें तो उनको जीतनी पड़ेंगी। तो अगर 88 सीटें इनके पास ऑलरेडी है और ये 21 जीतते तो 109 पे पहुंचेंगे, और फिर 109 पहुंचने के बाद एक कड़ी रेस करेंगे दो बहुजन समाजवादी पार्टी के एमएलए के साथ, एक सपा के एमएलए के साथ, ताकि कोalition में सरकार बना सके। तो कुल मिलाकर के कांग्रेस के लिए सरकार बनाना इस बाई इलेक्शन में काफी मुश्किल है, लेकिन फिर भी कांग्रेस पार्टी कोशिश कर रही है। और यहां पे Kamal Nath जी बहुत प्रोएक्टिवली इन्वॉल्व हैं, चूंकि Kamal Nath जी ही चीफ मिनिस्टर थे और उनको चीफ मिनिस्टर के पद से रिजाइन करना पड़ गया कितने महीने के बाद, 15 महीने के बाद, चूंकि उनके पास मेजॉरिटी नहीं बची थी मध्य प्रदेश असेंबली में। Kamal Nath जी के बारे में एक बेसिक इंफॉर्मेशन लेते हैं। 18 नवंबर 1946 में इनका जन्म हुआ। 88वें मुख्यमंत्री हैं ये, 18वें मध्य प्रदेश के। मध्य प्रदेश लेजिस्लेटिव असेंबली में अपोजिशन में बैठे हैं ये मार्च 2020 से। इंडियन नेशनल कांग्रेस के मेंबर हैं और सेंटर पे मिनिस्ट्री ऑफ अर्बन डेवलपमेंट का पोर्टफोलियो पकड़ चुके हैं। One of the longest serving and senior members है लोकसभा पे। लोकसभा में तो ये लगातार ही जीतते आए हैं। आप देखिए 16वीं लोकसभा में प्रोटेम स्पीकर थे। 16वीं लोकसभा जो 2014 से लेकर 2019 चली। और प्रोटेम स्पीकर क्या होता है कि जब नई लोकसभा चुन के आती है तो जो सीनियर मोस्ट मेंबर होता है ना लोकसभा का, उसको प्रोटेम स्पीकर बना दिया जाता है। ये प्रोटेम स्पीकर सारे मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट को शपथ दिलवाता है। आप देखिए Kamal Nath जी 1980 से जो छिंदवाड़ा लोकसभा की कॉन्स्टिट्यूएंसी है मध्य प्रदेश की, यहां से लगातार जीत के लोकसभा के मेंबर बन रहे हैं। चीफ मिनिस्टर का पद संभाला इन्होंने मध्य प्रदेश का 17 दिसंबर 2018 को, लेकिन 15 महीने के बाद 20 मार्च 2020 को इनको रिजाइन कर गया पड़ गया क्योंकि इनकी मेजॉरिटी नहीं थी। अब प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि Kamal Nath जी को बनाया गया है स्टार कैंपेनर किसका? इंडियन नेशनल कांग्रेस का। अभी जब इनको स्टार कैंपेनर बनाया गया, सबसे पहले बात तो आपको समझना पड़ेगा कि स्टार कैंपेनर होता क्या है। Election Commission of India की कोई स्पेसिफिक डेफिनेशन नहीं है स्टार कैंपेनर पे। आप ये समझ सकते हो स्टार कैंपेनर वो चेहरे होते हैं जो उस पॉलिटिकल पार्टी में बहुत फेमस होते हैं और जिनको जनता जानती होती है। और ऑब्वियस सी बात है, मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं Kamal Nath साहब, तो इनको जनता जानती है, बहुत लंबे समय से पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व है, इंडियन नेशनल कांग्रेस के दिग्गज लीडर हैं। ठीक है, स्टार कैंपेनर को अपॉइंट कौन करता है? पॉलिटिकल पार्टी अपॉइंट करती है स्टार कैंपेनर को।
और ये उस पॉलिटिकल पार्टी का अंदर का बहुत ही प्रोमिनेंट और पॉपुलर फेस होता है, ठीक है ना। Election Commission of India ने starcampaigner की कोई प्रॉपर डेफिनेशन रखी नहीं है। starcampaigner को पॉलिटिकल पार्टी के लीडरशिप अपॉइंट कर सकती है। एक रिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टी 40 स्टार कैंपेनर्स रख सकती है। एक unrecognised but registered political party 20 starcampaigner रख सकती है। जब भी कोई स्टार कैंपेनर्स इलेक्ट किए जाते हैं, चुने जाते हैं पार्टी लीडरशिप के द्वारा, तो उनके नाम चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर और इलेक्शन कमीशन को भेज दिए जाते हैं, ठीक है। Section 77(1 of representation of people act 1951 क्या बोलता है? This contains the guidelines of star campaigners. ये गाइडलाइंस समय समय पे इलेक्शन कमीशन द्वारा इशू की जाती है। यहाँ पे एक चीज तो भाई बिल्कुल परफेक्ट है, starcampaigner को चुनना और starcampaigner का दर्जा वापस छीनना ये स्पेशल राइट है उस पॉलिटिकल पार्टी का। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस की जो लीडर है वही डिसाइड करेगा कि एक इलेक्शन में इंडियन नेशनल कांग्रेस के बिहाफ पे कौन starcampaigner है, और अगर कोई starcampaigner है उसको उसकी पोस्ट से हटाना है तो ये भी इंडियन नेशनल कांग्रेस की लीडरशिप ही डिसाइड करेगी। तो कुल मिला के सीधी सीधी बात यह है कि section 77(1 of representation of people act 1957 51 में यह साफ-साफ लिखा है स्टार कैंपेनर्स को चुनने की ताकत पॉलिटिकल पार्टीज के लीडर्स के पास है। अब देखिए मध्य प्रदेश के जो former chief minister Kamal Nath ji political rally कर रहे हैं ये जगह जगह पे जाके, इन्होंने एक गलत रिमार्क दे दिया, इनके मुंह से निकल गया। अब इन्होंने इंटेंशनली ये रिमार्क दिया या गलती से दिया है वो एक अलग बात है। डाबरा में, डाबरा असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी है ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट में, मध्य प्रदेश में, शेड्यूल कास्ट के लिए रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसी है। यहां पे देखिए क्या बोल गए Kamal Nath जी, सुरेश राजे जी हमारे उम्मीदवार हैं, यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस के उम्मीदवार हैं, ये उसके जैसे नहीं है। किसके जैसे? ये बीजेपी की फीमेल कैंडिडेट की बात हो रही है। क्या है उसका नाम, मैं उसका क्या नाम लूं, आप तो मुझे पहले सावधान करना चाहिए था। ये क्या आइटम है? ये जो आइटम नाम का शब्द है दोस्तों, ये इमरती देवी जी के लिए इस्तेमाल किया गया है। अभी जैसे ही इमरती देवी जी का नाम लिया गया, ये बीजेपी की तरफ से हैं, जितने भी बीजेपी के मेंबर्स हैं जैसे सीएम शिवराज सिंह चौहान है, बीजेपी के एमपी हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया, यूनियन मिनिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर, ये सब लोग Kamal Nath के अगेंस्ट प्रोटेस्ट में बैठ गए। उन्होंने बोला कि भाई आप एक वुमेन का नाम आइटम कैसे ले सकते हो? और जब ये आइटम नाम लिया गया तो इनफैक्ट राहुल गांधी जी ने भी इस चीज को अपोज किया, बट Kamal Nath तो बिल्कुल ही पॉलिटिकल कैंपेनिंग की मोड में है। Election Commission of India ने Kamal Nath को वार्निंग इशू की और बोला कि 48 घंटे में इस नोटिस मिलने के अंदर अंदर आप ये बताइए कि ये आइटम नाम का शब्द आपने कैसे इस्तेमाल किया। अब यहां पे Kamal Nath साहब क्या बोल रहे हैं कि मैंने इस आइटम नाम के शब्द का इस्तेमाल करने का मतलब ये नहीं है कि मैं किसी वुमेन की डिग्निटी को नुकसान पहुंचा रहा हूं। आइटम नाम का शब्द तो हम लोग नॉर्मली इस्तेमाल करते हैं। और यहां पे देखिए दो बातें हैं दोस्तों, ये बात बिल्कुल सही है, आइटम नाम के शब्द का प्रयोग दो तरीके से होता है। एक तो ऑब्सीन तरीके से होता है, तो जो लफंडर टाइप के लड़के होते हैं वो चौराहे नुक्कड़ पे खड़े होके जो भी लड़की पास हो रही हो उसको क्या कमेंट मारेंगे, तुम क्या आइटम हो। This is an obscene statement, ये एक गलत स्टेटमेंट है, एक बदतमीजी वाला स्टेटमेंट है। दूसरा आइटम क्या होता है कि भाई हम लोग ऑफिस में बैठे हैं और किसी ने काम में कुछ गलती कर दी, तो उसको हमने मजाक में बोला अरे भाई क्या आइटम हो, ये तुम गलत कर रहे हो, सही नहीं कर रहे हो, तो ये दूसरा तरीका होगा। ये दूसरा तरीका ऑब्सीन नहीं है, ये दोस्ती में एक छेड़ देने वाला तरीका है। तो आइटम को इनफॉर्मली इन दो तरीके से प्रयोग किया जाता है। यहां पे Kamal Nath जी बोल रहे हैं कि मैंने दूसरे तरीके से आइटम को प्रयोग किया, पहले तरीके से नहीं। मैं किसी भी तरीके का ऑब्सीन स्टेटमेंट एक वुमेन की डिग्निटी के अगेंस्ट पास नहीं कर रहा हूं। और Kamal Nath जी ने यह भी बोला है मैं इतने लंबे समय के लिए लोकसभा का मेंबर रह चुका हूं, मैं इतने लंबे समय के लिए यूनियन पार्लियामेंट का मिनिस्टर रह चुका हूं, मैं चीफ मिनिस्टर रह चुका हूं मध्य प्रदेश का पंद्रह महीने के लिए, और आज तक मेरे खिलाफ कभी कोई ऐसी कंप्लेंट नहीं आई कि मैंने किसी वुमेन की डिसरिस्पेक्ट की हो, गलत तरीके से किसी वुमेन को एड्रेस किया हो। तो मेरे खिलाफ ये जो आइटम नाम के शब्द के लिए इतनी वार्निंग इशू की जा रही है ये गलत है, मैंने कोई गलती नहीं की है। ये साफ साफ बोल दिया Kamal Nath जी ने। अब यहां पे कुछ और चीजें भी होने लगी। Election Commission of India ने Kamal Nath जी को एक एडवाइजरी इशू की कि आप इस तरीके का कोई शब्द दोबारा प्रयोग नहीं करेंगे। Kamal Nath जी ने बोला ठीक है, हम नहीं करेंगे। बट अब Election Commission of India Kamal Nath ji के ऊपर यह इल्जाम भी लगा रहा है कि आपने जो अपनी कैंपेनिंग लिमिट्स हैं उनको क्रॉस किया है। जितना पैसा आपको एक स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली की कैंपेनिंग में खर्च करना चाहिए आपने उससे ज्यादा खत्म किया। अब यहां पे बहुत से इश्यूज उठ गए हैं। Election Commission of India ने किया क्या? Election Commission of India ने स्टार कैंपेनर का दर्जा छीन लिया किससे? Kamal Nath से। अब भैया section 77 clause 1 of the representation of people act 1951 में साफ-साफ लिख रखा है कि स्टार कैंपेनर का दर्जा देने का जो अधिकार है वो पॉलिटिकल पार्टी के लीडर के पास है। तो इलेक्शन कमीशन ने दर्जा कैसे छीना? तो इलेक्शन कमीशन ने यह बोला है कि modelcodeofconduct को वायलेट किया है Kamal Nath जी ने। Kamal Nath जी ने ये जो आइटम नाम का शब्द प्रयोग किया है ये वुमेन की डिग्निटी के अगेंस्ट है। Kamal Nath जी ने हमने जो एडवाइजरी इशू की है उसको रिपीटेडली तोड़ा है। अब इन तीन बेसिस पे Election Commission of India ने Kamal Nath जी का जो स्टार कैंपेनर का दर्जा था ये छीन लिया। जब बात आती है पैसे की, तो भैया स्टार कैंपेनर का जो भी खर्चा होता है ना एक जगह से दूसरी जगह पे जाके इलेक्शन रैलीज करने का, ये खर्चा पॉलिटिकल पार्टी उठाती है। फॉर एग्जाम्पल किसी एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में कैंपेनिंग कर रहा है स्टार कैंपेनर, जैसे कि यहां पे देखिए Kamal Nath जी एक स्पीच दे रहे थे, वो कह रहे हैं जाके डाबरा कॉन्स्टिट्यूएंसी में कि सुरेश राजे जी हमारे रिप्रेजेंटेटिव हैं। तो अगर सुरेश राजे इंडियन नेशनल कांग्रेस के बिहाफ पे डाबरा से इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो अगर डाबरा में स्टेज पे आके स्टेज शेयर करते हैं Kamal Nath जी सुरेश राजे जी के साथ, तो सुरेश राजे जी Kamal Nath जी का खर्चा उठाएंगे इस कैंपेनिंग के लिए। जो भी फोटोग्राफ वगैरह लगी है राजे जी की, Kamal Nath जी के साथ खर्चा कौन उठाएगा? राजे जी उठाएंगे।
अगर StarcampaignerCandidate का नाम लेता है, जैसे कि राजेश जी का यहाँ पे लिया गया है, तो खर्चा कौन उठाएगा? राजेश जी उठाएगा। तो कुल मिला के Starcampaigner की अपनी कोई अलग लिमिट नहीं होती। Starcampaigner अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में लड़ रहा है तो वहां पे जो खर्चा होगा वो वही उठाएगा, लेकिन अगर वो किसी दूसरी कॉन्स्टिट्यूएंसी में जाके पार्टी के बिहाफ पे पार्टी के दूसरे रिप्रेजेंटेटिव्स के लिए कैंपेनिंग कर रहा है तो उसका खर्चा पॉलिटिकल पार्टी यानी कि वो कैंपेनर जिसके लिए वो कैंपेनिंग कर रहा है वो उठाएगा। किसी एक स्टेज पे या किसी एक फोटोग्राफ में Starcampaigner के साथ साथ उसकी पॉलिटिकल पार्टी के बहुत से कैंडिडेट हो तो सारा कैंडिडेट मिलकर खर्चा उठाएंगे यहाँ पे। तो बात दोस्तों यहाँ पे यह है कि modelcodeofconduct के वायलेशन की बात हो रही है। अब Starcampaigner होने के नाते Kamal Nath जी को अलग-अलग जगहों पे जाके कैंपेनिंग करने में जो भी खर्चा हुआ वो Kamal Nath जी के इलेक्शन लिमिट में काउंट नहीं होगा। वो पॉलिटिकल पार्टी के जो दूसरे मेंबर्स हैं जिनके लिए कैंपेनिंग की जा रही है उनके इलेक्शन कमीशन की लिमिट में, उनके इलेक्शन एक्सपेंडिचर की लिमिट में काउंट होगा। modelcodeofconduct की बात करो तो आर्टिकल 324 of the constitution election commission को पावर देता है कि वो इलेक्शंस को सुपरवाइज कर सकते हैं, चाहे वो पार्लियामेंट के इलेक्शन हो चाहे वो स्टेट लेजिस्लेचर के इलेक्शन हो। फ्री और फेयर इलेक्शंस करवाना किसका काम है? इलेक्शन कमीशन का, ताकि लेवल प्लेइंग फील्ड को मेंटेन किया जा सके। और वो किससे मेंटेन किया जाता है? modelcodeofconduct द्वारा। जैसे ही इलेक्शन शेड्यूल अनाउंस होता है तब से लेके जब तक रिजल्ट्स नहीं आ जाते इलेक्शन कोड, इलेक्शन के modelcodeofconduct एप्लीकेबल रहता है। modelcodeofconduct की कोई स्टैट्यूटरी बैकिंग नहीं होती, बट भी मॉडल, बट फिर भी modelcodeofconduct के अंदर इलेक्शन कमीशन के पास काफी ताकतें होती हैं। modelcodeofconduct को वॉयलेट करने के लिए एक इलेक्शन के कैंडिडेचर को रद्द तक कर सकता है इलेक्शन कमीशन। लेकिन यहां पे Kamal Nath जी के इलेक्शन को रद्द नहीं किया गया है, Kamal Nath जी को बस Starcampaigner का दर्जा छीन लिया गया। अब जब Starcampaigner का दर्जा छीन रहे हो तो यहां पे एक बहुत बेसिक चीज उठती कि Starcampaigner का दर्जा देने की काबिलियत किसकी है? वो है पॉलिटिकल पार्टी के लीडरशिप की। जब ये पूरा केस पहुंचा सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट में केस लेके कौन गया? खुद Kamal Nath जी लेके गए। Kamal Nath जी के Starcampaigner के स्टेटस को रिवोक कर दिया Election Commission of India ने। Kamal Nath जी सुप्रीम कोर्ट में जाके चले गए। सुप्रीम कोर्ट ने Election Commission of India से पूछा आपने कौन से बेसिस पे इनका Starcampaigner का दर्जा हटाया है? पहली बात तो ये बताइए Starcampaigner का दर्जा देने की किसके पास काबिलियत है? तो सिंपल बात है, section 77(1 of representation of people act 1951 के अंदर स्टार कैंपेनर्स अपॉइंट करने की ताकत पॉलिटिकल पार्टी के लीडर के पास है। तो आपके पास तो Starcampaigner ना अपॉइंट करने की ताकत है ना ही हटाने की ताकत है, तो कौन से बेसिस पे आपने Kamal Nath को हटा दिया? अगर Kamal Nath जी ने modelcodeofconduct को वायलेट किया है, अगर Kamal Nath जी ने इलेक्शन कमीशन की एडवाइजरी को निगेट किया है, तो आप उनके कैंडिडेचर को रद्द कर सकते हो, लेकिन आप उनको Starcampaigner की पोस्ट से नहीं हटा सकते हो।
तो इलेक्शन कमीशन ने सीधे सीधे ये जो ये सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन का ये जो रिवोकेशन था ना, Kamal Nath जी को हटा दिया गया स्टार कैंपेनर की पोस्ट से, इसको रिवोक कर दिया और अभी के लिए फिर से Kamal Nath को स्टार कैंपेनर बना दिया गया है। और सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन से बोला है कि आप अपना रिप्लाई फाइल, रिप्लाई फाइल करो। इलेक्शन कमीशन ने यहाँ पर बोला कि हम भाई सुप्रीम कोर्ट सर्वे सर्वा है, हम सुप्रीम कोर्ट के आदेश को मानते हैं और हम अपना पॉइंट रिप्लाई के थ्रू जल्दी सुप्रीम कोर्ट के सामने लेके आएंगे। अब यहाँ पे इलेक्शन कमीशन क्या रिप्लाई देता है सुप्रीम कोर्ट के सामने, ये मैं आगे आने वाली न्यूज में आपके साथ कवर करूंगा। So thank you for watching this video friends. I hope आप इस टॉपिक को पूरी तरीके से समझ गए होंगे। इसके आगे जो भी इसमें अपडेट होगी वो मैं अलग से वीडियो बना के आपको बताऊंगा। Thank you for watching, have a great day, good bye.